हेलो और नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी लोगों का आपके अपने यूटूब चैनल NK एजुकेशन में आप सभी लोगों की जोड़दार डिमांड पर NK एजुकेशन लेके आया है PTT एग्जाम पेपर 2020, 10 माई 2020 इसका कम्पलीट पेपर एक बार जरूर देख लेना जो NK एजुकेशन है प्रिपेर किया है तो चलिए आज के इस वीडियो के अंदर 200 क्यूशन के बारे में चर्चा करने वाल है पहला क्यूशन है मोसाप्या दोस्त कहां पाया जाता है तो इसका सही आंस्वर है फेपड़ों में पाया जाता है मोसाप्या या निकट समझत रोगी जिसमें दूर की वस्तियों साफ नहीं दिखाई देती है अगला क्यूशन है दाउदी बोह रहे हैं वो कि जिल्ले में स्थिद है गुजरात के मध्यापरदेश के च्छतिसगट के राजस्तान के इसका सही आंस्वर है कि राजस्तान के अंदर ही इस्थित है निमलिकिन में से कौन आता है जब कोई स्थेट आप मलका से यात्रा करता है तो इसका सही आंस्वर है सिंगापूर जब परसांद मासागर में मलका इस तल में कोई परव्यस करेगा तो सरबतम सिंगापूर आता है यह जल्संदी परसांद मासागर वा हिन मासागर को राजस्तान में बूरी क्रांती का सम्मन किस से है तो राजस्तान में बूरी क्रांती का सम्मन खादान पर ससकरन से है कि राजस्तान के अंदर खादान की फसलों को उन्नत किया गया है बारत में प्रेवरन निती का परकासित हुई थी तो प्रेवरन निती 2006 में परकासित हुई प्रेवरं निति 10-15 वर्श योजना में गोशित की गई थी। बारत में सिल्कॉन 較 कॉन सा है दो बारत में सिल्कॉन का राज्य वो कन्याटक है कन्याला ती रासदानी बैंगलॉर को सिल्कॉन 2014 में भारत सरकार के द्वारा दिया गया वर्तमान में 6 क्लासिक भासाई हैं तम्मिल, तेलगु, कन्नर, संसकत, मलेयम और ओडिशा क्लासिक भासाई गोसी थे रॉयल्ट अधिनियम जो प्रारित हुआ तब भारत के वाइसराई कौन थे तो रॉयल्ट अधिनियम प्रारित करने से समय लॉर्ड चैम्स फोर्ड थे वो उस समय के गवर्नर वाइसराई थे अब एसिया में कौन सा पहली बीच समुन्दर टट पर जिसे ब्लू फ्लैक के नाम से टैग मिला हुआ है तो ओडिशा समुन्दर टट को ब्लू फ्लैक के नाम से टैग मिला हुआ है ओडिशा जब चंद्रबागा बीच एसिया के बीच पहला समुन्दर था उस समय उसको य अगला बारत्य सविद्यान की प्रास्तावना जिसे 26 नवंबर उनिस सुन पच्चास को अपनाया गया जिसमें सब्द निम्लिकित मैं से कौन सा सब्द संब्लित नहीं है तो आपको नहीं के बारे में पता करना देखिए दोस्तों समाजवाद नहीं है धर निर्पेक्स नहीं अखनता नहीं है गंतंतर था तो आपको एक चीद ध्यान देनी स्वर अखनता नहीं था बाकी सारे के सारे नहीं थे तो आपको इसका सई आंस्वर होगा एक के अंदर समाजवाद नहीं था धर्निर्पेक्स नहीं था गंतंतर नहीं था अगला बारत में परमुक खरेपानी की सबसे बड़ी जील, सांबर जील, राजस्तान के अंदर इस्तित है, निमली की संसोदिन अधिनियम में से कौन से सविधान प्रस्तावना का संसोदित किया गया, तो बैयालिस्वा सविधान संसोदिन के अंदर जो सविधान है उसको थोड़ाबो चेंज किया गया, निमली क संसोधित किया गया है तो संसोधित किया गया है तो महाराष्ट ऐसा रजी है जिसने लोकायुक को प्रसाइट किया अगला क्यूशन है मिर्जा राजा की पद्वी जांसा सार ने किसको दी थी तो इसका सही आंस्वर है जैसिंग इन नितव में से कौन अकेला व्यक्ति था जि लिया था गोल में समलेंग का जो भाग लिया था बी आर मेड करने लिया था बारत में 55 व्यक्ती आई सब्सक्र बनामे नहर अमार सौनाल बांगलागीत किस ने लिका था तो रविंदरनाथ टेगोर ने लिखा था बंगल के विवाजन का राष्टान है, ये गुरू रविंदरनाथ टेगोर ने 1905 में बंगल का विवाजन कर दिया, जानने के समय लिखा था और ये 1905 में बरतमान में बंगलदेश का राष्टे गान है, अमार सोनार बांगला, अगला क 2018 में नोबल पुरुषकार अर्थवेस सास्त्र में दिया गया था तो इसका सही आंस्वर है वीलियम नोड़ोज तदा पल्लेम रॉमस कुल पंजिकरा सुक्षम लगू और मध्यम उद्यम सितंबर 2015 से 12 जुलेई 2018 के मध्य 488.04 लाग थे 2022 में विक्टर ओलंपिक का होगा तो 2022 में बीजिंग जो चीन के अंदर सहर है उसके अंदर होने के आसार है अगला क्यूशन है इन में से किसने बाव विवा पुस्तक लिखी वाव विद्या सागर जी ने लिखी सिपाई विद्रो के दोरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे तो लॉड कैनिन थे सगन वन परतिशत के रूप में सरवादिक है तो मिजोरम के अंदर सगन वन परतिशत है मध्यपरदेश में 7.75 मिलियन हेक्टर में सगन वन है राजिये में बूबाक्या परतिशत से लिया सरवादिक 0 परतिशत बन मिजोरम 94 परतिशत है इन में से कौन सा गेर नवनिकरन उ उसका सही नवनिकरन है वायू और स्वरूर्जा का नवनिकरन किया जा सकता दुद्वा राष्ट्य उद्यान का इस्तित है तो दुद्वा राष्ट्य उद्यान है यूपी उत्तरपर्देश के अंदर इस्तित है इन में से कौन से राज्ये में बुद्ध का जीवन संबंद ह तो बुद्ध का जीवन सम्वन आवंती गंदार कोशल मगद तो इसका सही आंश्वन आप लोगों के लिए मैं आपको बताता है तो कोशल के अंदर बुद्ध का जीवन सम्वन है मगद के अंदर है अब उनका किस परकार से मातमा बुद्ध के जीवन काल में परत्यक सम्वन क कोशल माजनपत से था कोशल माजनपत की राजदानी स्रेवास्तव में मातमाबुज ने सरवादिक उपदेश दिये थे आपको हिंदी का वीडियो कुछ ही दिनों के बाद आपको मिल जाएगा पचास इंपोर्टेंट क्यूशन वो भी वीडियो आप लोग जरूर देखना औ के इन वाट्सव नमर पर सेंड कर सकते हो आपके क्यूशन का मत्र 10 सेकेंड के अंदर आंस्वर देद दिया जाएगा अधिक जानकारी के लिए लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्सिन में देदूंगा वहाँ से जाके आप अधिक जानकरी प्राप्त कर सकते हो ठैंक्स और वाचिंग फुल वीडियो मिलते है नेक्स वीडिया में